नमस्कार दोस्तों मैं आपका दोस्त चंदन सिंग फिर साथ जो रख बन नहीं वीडियो के साथ आपके अपने फ़ेड़ चाहरा CES टेक्निका पर तो दोस्तों आज का वीडियो एक खास होने वाला है क्योंकि आज इस सुडियो में आपको बताऊंगा कि केंद्रेव जैले स् से ज्यादा कोटा में कैसे आप अप्लाई कर सकते हैं आज की स्टूडियो में बताऊंगा इसको लेकर के मिरे पास बहुत सारे पेरेंट्स के कमेंट्स आ रहे थे वह लगतार मुझसे यहीं पूछ रहेगी सर मैं इस काटेगरी में आता हूं तो क्या इसके साथ मैं इस कमेंट्स आ रहे थे तो सोचा क्यों ना इसको पर एक मैं वीडियो बनाकर के आप रोक्षा शेयर करो क्योंकि अभी बहुत ही जल्द के अपना अड्मिशन के लिए जो है नोटिफिकेशन जारी करने वाला है तो सोचा क्यों ना आपको इसके बारें पहले बतातो ताकि आपको पता हो कि जिसमें लॉट्री लिस्ट में नाम आता हो प्रायोर्टी बेस पर आता है तो इसलिए आज के वीडियो बहुत खास होने वाला है तो वीडियो सुरू करने से पहले मैं आपसे कहना चाहूंगा कि अगर आप मेरे चैनल पर पहली बढ़ाएं तो चैनल को अब कर पूस्ते हैं कि इसा होगा है मेरे पूरानी वीडियो नहीं दिखते हैं इसका रिजन है क्योंकि सब्स्राइब नहीं करते हुए तो उनको बागी के वीडियो के नौटिधिकेशन नहीं बते हैं तो चलिए को सुरू करते हैं सबसे पहले बात आती है कि रीस्टेशन पर जब register करेंगे वहां पर बच्चे का नाम बच्चे का डेट अगर आपका बच्चा special child है तो अगर आप दीए कोटे की तो अपने बच्चे के अदमिशन के लिए अपलाई करने वाले हैं तो आप उस पर सारे addresses भरने होते हैं तो हाँ सबसे पहले आता है कि आप कौन सी category में आते हैं अगर सब्ते कारी जयौब में तो इसको पर ग데गर 1 जयुब वालों के लिए तो मैंने मैंने लेकर बता रहां करें का सबमिशन है जो किसी सरकारी जॉब में नहीं है वो सभी Category 5 में आते हैं और यह सेक्टर वाइस थोड़ा चेंज भी हो जाता है और इसको लेकर एक वीडियो बनाता है कि किस स्कूल में Category 1-5 तक है किस स्कूल में Category 1-6 तक है तो अगर आपने तक वीडियो नहीं देखे तो आप देख सकत यह बात हो गई इसके बाद जब आप नेक्स स्टेप लेंगे तो वहां पर आएगा कि क्या आपका बच्चा सिंगल गट चाईड है अगर है तो आपने येस करना है तो देखिए इसके साथ एक लड़का बात है तो जो सिंगल गट चाईड है उसका मतलब यह है कि एकल कन्य है कि सिर्फ आपकी लड़किया हैं सिंगल हो चाहें ट्वेंस हो चाहें ट्रिपलेट हो तब ही आप सिंगल गल्ड चाइड कोटे के थ्रू एडमिशन के लिए अपलाई कर सकते हैं इसके साथ एक बार बात बता दो कि जब आप आप साथ कोटे को टिक करेंगे तो पहले के लिए दूसरे के लिए आपको वहां पर लिंक कुड मिल जाएगा वहां पर और यहां पर के te深 크osc क let यानि कि आपने एक ही रेजिस्टेशन के अंदर यह सब कुछ करना है तो जब आप यह SGC कोटा वाला सेलेक्ट कर लेंगे तो उसके बाद जो अगला option आएगा कि क्या आप SC, ST, OBC से आते हैं अगर आते हैं तो आपने वहाँ पर जो है अपने कास्ट का सेलेक्ट कर लेना है कि के के बहुत है कि हां मैं इस कास्ट में आता हूं तब वहाँ पर आपने कास्ट को सेलेक्ट कर लेना है कि यहाँ पर मैं आपको बता दिया कि क्रेंगरी आगई, DA कोटा आ गया अगर आप इनसे करते हैं और आपके पास डॉकमेंटरी प्रूफ है तो आप जो है,исл स् तहथ भी consider किया जाएंगे याँ आपके बच्चे के अडिमिशन के लिए आर्टी कोटे के तहथ भी रेजिस्टेशन में प्राइटी मिलेगी तो देखिए यहाँ पर मैंने आपको बताया सबसे पहले डिये कोटा आ गया उसके बाद आ गया उसके बाद कास्ट का गया उसके रठी का गया है एक साथ आप एक ही रज्जिस्टेशन के और एक के re तो आपको फोरोयटी की प्राइटी डी जाती है तो एजसा हैं सिर्प चार्प वालों को ही प्राइटी दी जाती है अगर मालीजी आपके पास ऊट Design online वहां फे आपके बच्चे के admission के chances ज्यादा बढ़ जाते हैं क्योंकि आपके बच्छे को priority ज्यादा मिलेगी क्योंकि, उपर से BPL मे बहरे तो इतने सारे जड़ी praising着र के लिएitos is속 Shapod谢谢 customers, देखिएaa की और बात बता दू, कि कि किसी भी quota किसी भी category तो अगर आप अपने बच्चे का अडमिशन के लिए अपलाई करें तो ध्यान रहे कि आपके पास उन सभी quota और category के लिए आपके पास documentary proof हो अगर आपके पास किसी भी quota category के proof नहीं है और आप उसके अंदर आते हैं तो आप उस quota का chain ना करें या उस category का chain ना करें क्योंकि गलती से आप उसको select कर लेते हैं तो क्या होगा कि आपके बच्चे का admission list में तो नाम आ जाएगा लेकिन जब आपको इस school में बुलाया जाएगा सारे documents verify करवाने के लिए उस condition में अगर आपके पास वह documents नहीं होगे तो आपके बच्चे का lottery list में नाम आने के बाद admission नहीं हो पाएगा फिर जो बच्चे waiting list में रह जाते हैं उन बच्चों को chance दिया जाते है admission के लिए तो इस बात का बिल्कुल भी गलती ना करें आपके पास जो documents हैं उसी कोटावर category तुर अपने बच्चे का admission के लिए अपलाई करें at least यह तो रहेगा कि आपने apply किया आप आपने अगर गलत कोटावर category का chain कर लिया और admission list में नाम आ गया और admission नहीं हुआ तो आप हमेसा regret करेंगे कि कास मैंने सही category कोटे का chain किया होता क्या पता मेरे बच्चे का admission list में नाम आ गया होता इस बात का पका ध्यान रखें मैं पिछले कई सालों से वीडियो बना रहा हू तो आप लोगों के लिए वीडियो में लगतार इसलिए बना के लारों ताकि आप वो गलतिया नहां करें जो पिछले कई सालों से पेरेंट्स करते आ रहे हैं और उनके बच्चे का admission लिस्ट में नाम नहीं आपार तो दोस्तों आज के लिए बास इतना ही वीडियो अच्छ जो पेरेंट्स पहली बार मेरे वीडियो देख रहे हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और नहीं वीडियो देखने के लिए के अंदरे विद्याले से रिलेटिव तब तक के लिए धेंक्यों बाबाए जय ही जय भारत